मैंने यही कहा कि पूर्ण बहुमत की सरकार आने के बाद तुरन राम मंदिर, गवरक्षा और समान नागरिक सहुईता का कानून एक महिने में बन जाना चाहिए हमने राह देखी, हमको लगा था कि एक दो साल में बनेगा, अब चार साल बिद गया और अब तक चर्चा करने के लिए तयार नहीं है तब चिंता हो रही है कि क्या इस सरकार में भी राम मंदिर नहीं बनेगा और दुसरा मुद्धा, राम की जन मस्तहनी में अयोध्या में बाबरी मस्जिद बनाने का सडियन तरह चल लाहा है यदि हिंदू सावधान नहीं रहा, तो मंदिर बनेगा या नहीं बनेगा मुझे पता नहीं है वहां अयोध्या में बाबरी मस्जिद खड़ा करने का भी कोई काम करवा ले मैंने कहा पहली सरकारों पर भरोसा नहीं था इसलिए जन्ता ने सरकार बदल डाली इस आसा से मैं सरकारों के बारे में कोई मुल्यांकन नहीं दे रहा हूं दूंगा भी नहीं मैंने जिस जिस प्रश्णक खड़े किये वह प्रश्णक का अब तक समाधान नहीं हुआ है रोजगार मिलने की जगार रोजगार कम होगा तो रोजगार कम हो जाता है मैं हिंदू को अपनी मागे पुरी करवाने के लिए जनजागरण करता रहा हूँ करता रहूंगा ये देश की जनता के सामने विकल्प नहीं है वह आज दिख रहा है विश्व हिंदू परिशद कहेगी अयोध्या में मंदिर बनाओ, गवरक्षा का कानून बनाओ, कश्मिर के हिंदू को बसाओ दस करोड हिंदू योवानों को रोजगार करगे किसानों को कर्ज मुक्त करो और नहीं करोगे तो जनता अपना रास्ता डुणने के लिए मजबूर हो जाए इतनी बातों का जो शुकार करेंगे उनको जनता अपने आप डॉक्टर तोगडिया पे कहें पिना समर्थन करेंगे बेस्विरा, बेस्विरा, बेस्विरा